हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई recipe लेके आई हूँ, masrum masala recipe. ये देखिए, देखने में कितना ही टेस्टी लग रहा है, बिल्कुल restaurant style. ये जितना देखने में टेस्टी लग रहा है ना, उतना ही ये बनाने में आसान है। इसे मैंने बहुत ही आसान तरीक़ों से बनाया है। आप इसे बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें। जो भी masrum नहीं खाते हैं, अगर इसे एक बार जब बनाकर खा लेंगे तो इसका टेस्ट कभी नहीं भूल पाएंगे। ये देखिए कितना ही टेस्टी लग रहा है देखने में ना। चलिए अब इसकी हम recipe देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने 300 ग्राम के करीब masrum को ले लिया है और इसे अच्छे से धोकर हमने साफ़ कर लिया है। अब इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। हमने बड़े वाले पीसेस को तीन पार्ट में डिवाइड किया है और छोटे वाले पीस को दो पार्ट में डिवाइड किया है। आप इसे अपने अकॉर्डिंग कट कर लीजिएगा। ये देखिए, हमने सारे masrum को अच्छे से कट कर लिया है। अब हमने तीन मीडियम साइज़ का प्याज, दो मीडियम साइज़ टमाटर, 10 से 12 लहसुन की कलियां, दो इंच अदरक का टुकड़ा और चार हरी मिर्च को हमने ऐसे ही फाइनली चॉप कर लिया है। इसे हमें पीसना नहीं है, हमें इसे ऐसे ही फाइन चॉप करना है। अब हम इस masrum में एक चम्मच चिकन मसाला ऐड कर देंगे। अगर चिकन मसाला आपके पास ना हो तो आप मीट मसाला का भी डाल सकते हैं। अब ये देखिए, हमें इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। चलिए अब हम गैस पे एक कढ़ाई को चढ़ा लेते हैं। अब इसमें हम तीन बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल डालेंगे। अब इसमें हम जीरा एक चम्मच और तीन साबुत लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे। जब ये अच्छे से चटक जाए तो इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन जो बारीक काट कर रखा था उसे भी डाल देंगे। ये देखिए, जब ये अच्छे से हल्का गोल्डन हो जाए तब इसमें हम अपने कटे हुए प्याज को भी ऐड कर देंगे। हमें प्याज को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनना है जब तक ये गोल्डन कलर ना आ जाए इसमें। ये देखिए, हमारा प्याज में अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है, नहीं तो हमारे प्याज जल जाएंगे। अब इसमें हम अपने कटे हुए टमाटर को ऐड करेंगे।
ये देखिए, हमने टमाटर को डाल दिया है। अब इसे हम ऐसे ही भुनेंगे। टमाटर जल्दी से गल जाए, इसके लिए हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे। आप नमक बिल्कुल स्वाद के अनुसार डालिएगा। ये देखिए, मैंने नमक डाल दिए। अब ये टमाटर अच्छे से गल जाएँगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही चलाते हुए पाँच से सात मिनट भून लेना है। जब ये अच्छे से टमाटर गल जाए, तब इसमें हम अपने कुछ सूखे मसाले को ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे आधी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा पसंद हो तो आप नॉर्मल लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। ये देखिए, हमने इसको मसाला जल न जाए इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब ये अच्छे से भुनेंगे। इन्हें हम दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल धीमे आंच पे अच्छे से भून लेंगे। जब तक इसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे तब तक इसे हमें ऐसे ही धीमे आंच पे भूनना है। इसे भूनते हुए मुझे दो तीन मिनट हो गए हैं। अब चलिए इसमें हमने जो masrum को मसाला मिक्स करके रखा था, अब इसे ऐड कर देते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ही मसालों के साथ ऐसे ही हमें इसे मिक्स करते हुए हल्का भूनना है। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना, बस दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से भुनकर रेडी हो गए हैं। अब इसमें हम एक गिलास के करीब पानी डाल देंगे और इसे ढककर हम 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। ये देखिए, हमने ढक दिया है इसे। इसे मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। इसे हम बीच-बीच में चलाकर देख भी लेंगे ताकि ये तले में लगे ना। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से ये masrum पक रहे हैं। ये बिल्कुल ही तैयार है। ये देखिए, ये इसे पकते हुए आठ से नौ मिनट हुए हैं और ये अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम एक चम्मच कस्तूरी मेथी को अपने हाथों पे क्रश करके डालेंगे।
और इसमें हम फ्रेश हरा धनिया भी थोड़ा डाल देंगे ताकि सब्जी में एक अच्छा सा टेस्ट आए। ये देखिए, हमने कस्तूरी मेथी और धनिया को डाल दिए। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें हम आधी छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला भी ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ही तैयार है। ये देखिए, हमने गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। अब इसे अब इसे हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से इसका ग्रेवी भी तैयार हो चुका है। बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। चलिए अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमने इसे निकाल लिया है। अब इसे हम थोड़ा डेकोरेट करने के लिए ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। इसे बना के ज़रूर खाइए। आप ये इसे खाने के बाद रेस्टोरेंट जाना भी भूल जाएँगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.